तो देखो, अगर आपको कॉलेज से प्लेसमेंट लेना है या ऑफ campus Placement लेना तो आप ये काम ज़रूर कर लें। अगर आपने ये काम नहीं किया तो शायद आपको कोई प्लेसमेंट नहीं दे पाएगा, शायद आपके लिए चीज़ें उतनी बेहतर से काम नहीं कर पाएंगी। तो आपको जो मैं चीज़ बताने जा रहा हूँ इस video को पूरा ध्यान से देखिएगा, पूरा video नहीं देखा तो शायद आप उस चीज़ को मिस आउट कर जाओगे जो चीज़ मैं बताना चाहता हूँ। अगर देखो, पहले के टाइम में एक टाइम ऐसा था, campus Placement नॉर्मल चीज़ थी, campus Placement आती थी, कंपनी प्लेसमेंट करके ले जाती थी। campus Placement पहले आईआईटी और एनआईटी में ही चलता था, ये डीम्ड यूनिवर्सिटी, नॉर्मल कॉलेज, यहाँ पे ऐसी चीज़ें नहीं चलती थी। और मैं आपको बता दूँ, अब हो गया है कि campus Placement एक मतलब वो चीज़ आ गई लोगों में कि campus Placement होना ही चाहिए। तो ठीक है, एक बदलाव है और अच्छा बदलाव है, क्योंकि जब तक कॉलेज इस बात को एक्सेप्ट नहीं करेगा, हम लोग इतना पैसा दे दे के प्राइवेट कॉलेज में पढ़ते हैं और कॉलेज प्लेसमेंट कराए ही ना, तो सोचो आप पे क्या बीतेगी। शायद आपके लिए बड़ा मुश्किल होगा, शायद आपके लिए चीज़ें बेहतर तरीके से काम नहीं कर पाएंगे, शायद आप वो, वो चीज़ नहीं कर पाओगे जो लाइफ में करना चाहते हो। तो मेरे हिसाब से जो लोग भी इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सबसे पहले मैं उनसे यही करूँगा कि आप अपने स्किल पे ध्यान दीजिए। आपकी स्किल ही आपका प्लेसमेंट है। अगर आपका स्किल ही नहीं सही है तो प्लेसमेंट कौन देगा? आज का ज़माना ऐसा ही है, आप नहीं तो दस लोग ऑप्शन में मौजूद हैं, पचास लोग लाइन में खड़े हुए हैं। अगर आप सही से इंप्रूवमेंट नहीं करोगे, सही से अपने आप को अपग्रेड नहीं करोगे, तो पचास लोग लाइन में खड़े हुए हैं जो अपने आप को अपग्रेड करके एक अलग डायरेक्शन में लेकर जाएंगे। चीज़ें समझनी पड़ेंगी, चीज़ें अच्छे से समझनी पड़ेंगी, अच्छे से समझोगे तभी जा कर के लाइफ में कुछ कर पाओगे, अच्छे से नहीं समझोगे तो क्या कर पाओगे आप। देखो, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि सबसे पहले अपनी जो टेक्निकल स्किल है उस पर ध्यान दे दो। जब टेक्निकल स्किल सही हो जा, उसके साथ अपनी कम्युनिकेशन स्किल पे भी ध्यान दे दो। अपनी कम्युनिकेशन स्किल पे ध्यान दोगे, बार बार मैं ये बात बोलता हूँ, अपनी कम्युनिकेशन स्किल पे आप लोग ध्यान दीजिए। कम्युनिकेशन स्किल ऐसी होनी चाहिए, रिटन और वर्बल दोनों होनी चाहिए। आपको लिखना भी आना चाहिए, कंप्यूटर पर टाइपिंग भी आनी चाहिए, उसके अलावा फिर आपको बोलने भी आना चाहिए। जब भी आपको कोई आ, पूछे कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ, तो I think आपको उसी वे में रिस्पॉन्ड करना चाहिए। अगर आपने हिंदी में रिस्पॉन्ड किया तो वहाँ पे चीज़ें, वो इंटरव्यू आपको चूतिया समझने लगता है, बेवकूफ़ समझने लगेगा कि आप ये तो किसी काम लायक नहीं है। तो वो सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी। अगर आप ये चीज़ें मतलब नहीं लोगे ना, देखो इंडिया में ऐसा है ना कि बस कहने के लिए हिंदी मैंडेटरी की जा रही है, लेकिन इंडस्ट्री में जब तक नहीं मैंडेटरी की जाएगी ना, तब तक वो चीज़ें नहीं चल पाएगी। जब तक हिंदी में मेल नहीं होगा, हिंदी में बात नहीं होगी, हिंदी में इंटरव्यू नहीं होगा, तब तक वो चीज़ें उसी तरह से चलेंगी आप लोगों के लिए। तो मेरे हिसाब से जो लोग तैयारी कर रहे हो अपनी कम्युनिकेशन स्किल, पर्सनालिटी डेवलपमेंट, और पर्सनालिटी डेवलपमेंट की मतलब आप शर्ट पहन के जाओ, फॉर्मल में जाओ, जब भी इंटरव्यू जाओ, अपनी बीएड बढ़ी उसको करो, हेयर सेट करो, ये सारी चीज़ें मैनर एटिकेट्स में आते हैं जो कि आपको ऑब्वियसली फॉलो करना चाहिए। बॉडी लैंग्वेज होता है, बॉडी लैंग्वेज भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब जैसे कुछ लोग होते हैं, जैसे मैं video बना रहा हूँ, आप देखते हो मेरी बॉडी लैंग्वेज जो है थोड़ा कॉन्फिडेंट रहती है। स्टार्टिंग के video देखोगे उतना कॉन्फिडेंट नहीं, मैं खुद ही नहीं रहता था video बनाते हुए, लेकिन अब देखोगे स्टार्टिंग के video और अब के video में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो जैसे मैं बोल लूँ कि मेरे से कोई पूछे कि आप अपने बारे में बताइए, टेल मी अबाउट योरसेल्फ, तो मैं कहूँ sir my name is Dharmendra Kumar and I have done B Tech. तो इससे और उसी तरह से अगर मैं अच्छे से बोलूँ sir my name is Dharmendra Kumar, I have completed my B Tech in this year, ये वो जो भी चीज़ें हैं ऑब्वियसली एकदम पूरा अच्छे तरीके से बताएं तो शायद चीज़ें आपके लिए बहुत अच्छे से काम करेंगी, चीज़ें आपके लिए अच्छ-, चीज़ें आपके लिए बेहतर वे में काम करेंगी। और अगर अच्छे से आप चीज़ें करोगे, अच्छे से चीज़ें नहीं करोगे तो शायद आपके लिए बहुत बुरा होगा। और इंटरव्यू की प्रिपरेशन बहुत मैंडेटरी है। अब पहले का टाइम नहीं रहेगा, पहले का ज़माना नहीं रह गया कि प्लेसमेंट किसी भी तरह से हो जाएगा। प्लेसमेंट करने के लिए आपको उसी तरीके से सोचना पड़ेगा। अब ऑफ कैंपस जाए और ऑन कैंपस, चीज़ें बराबर हैं। ऑन कैंपस भी आपसे क्वेश्चन मार्क किए जाएंगे। पहला राउंड होता है, दूसरा राउंड होगा, तीसरा राउंड होगा। बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियाँ होती हैं, चार चार पाँच पाँच राउंड कराती हैं। तो वहाँ पे भी चीज़ें हैं, वहाँ पे भी चीज़ें समझने की ज़रूरत है। जब तक आप समझोगे नहीं, जब तक चीज़ें आप जानोगे नहीं, जब तक आप उस चीज़ को एनालाइज नहीं करोगे, शायद चीज़ें आपके लिए उतने अच्छे से काम नहीं कर पाएंगी। तो मेरे हिसाब से जो लोग करियर में आगे बढ़ना चाहते हैं, अपने करियर को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाहते हैं, वो इस रूल को फॉलो करें, जो चीज़ें मैंने बताई उसको करें, शायद आपकी लाइफ में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो बस आज के video में इतना ही। होप गाइस video आपको पसंद आए। जो लोग Telegram पे हो, career adda channel Telegram पे भी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, कमेंट में पिन कर दे रहा हूँ, वहाँ पे भी जाके ज्वाइन जरूर करें। Thank you.